कैम्स धड़ाम से गिर गया भाई, भारी गिरावट आई है, तो क्या करें, डर लग रहा है ना, क्या सेल कर दें, लॉस बुक कर लें? तो सारा कुछ डिस्कस होगा और विद एग्जाम्पल बताऊंगा क्या करना है क्या नहीं करना है। काफ़ी सारी लर्निंग्स भी हैं इसी इसी स्टॉक्स में आ, आपको जो बताऊंगा मैं, तो वीडियो लास्ट तक देखना तो सब कुछ पता चल जाएगा। बाकी चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और बात करते हैं कैम्स की। फंडामेंटली अगर कैम्स को देखेंगे तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है, फाइनेंशियल ग्रोथ अच्छी है, बिजनेस एक तरीके से काफ़ी मार्केट शेयर है, जो भी जिस बिजनेस में है, ये मोनोपोली का एक तरीके का बिजनेस है इनका। और ये बात हो गई इसके फंडामेंटली की थोड़ी सी, बाकी ज़्यादा फंडामेंटल में नहीं जाऊंगा, मैं टेक्निकली बात करूंगा। और चार्ट पर आप देखोगे लगातार ये स्टॉक भाग रहा है जब से भाई ये आईपीओ में लिस्टेड हुआ था उसके बाद से। और मौके इसने थोड़े थोड़े मौके दिए हैं, ज़्यादा मौके भी नहीं दिए हैं। और कल परसों हमने शायद इसको डिस्कस किया था जब ये बत्तीस सौ कुछ के आसपास था, मे बी बत्तीस सौ के आसपास था, तब डिस्कस किया था कि इसको सीएमपी पे ख़रीदा जा सकता है। और उसके अगले दिन ये छः परसेंट भाग गया था, आज ये नौ दस परसेंट के आसपास गिरावट आ गई। तो ये चीज़ें हैं। अब देखो पहले एग्जाम्पल देता हूँ। अभी देखो आपको डर लग रहा होगा, आपको ऐसा लग रहा होगा कि भाई ये दस परसेंट गिर गया तो पता नहीं कहाँ तक चला जाए। तो डर को बिल्कुल ही निकाल दीजिए दिमाग से। अच्छा स्टॉक है, ब्लू चिप स्टॉक है एक तरीके से, अगर देखोगे तो कंपेयर करोगे तो ब्लू चिप बराबर का स्टॉक है, तो डरना तो बिल्कुल नहीं है इस टाइप के स्टॉक में। कोई भी ऐसी खबर नहीं है जिसकी वजह से ऐसी कोई गिरावट आई हो, तो ये ऑपरेटर का मूव हो सकता है मे बी। और एक दो एग्जाम्पल पहले बता देता हूँ मैं आपको। आपको क्या करना है, सीधे कुछ नहीं करना है, एफिल इंडिया को खोलना है, एफिल इंडिया लगाना है, उसका चार्ट देखना है और देखना ऑपरेटर ने उसे कैसे गिराया था। पाँच हज़ार से ले जाके चार हज़ार तक लेके चले गए थे, उसके बाद अभी देखना फिफ्टी थ्री के आसपास चल रहा है। पहला एग्जाम्पल तो। और दूसरा एग्जाम्पल आपको बता देता हूँ इंडिया मार्ट का। इंडिया मार्ट को भी इसी तरीके से गिराया गया था, छः हज़ार छः सौ के आसपास तक लेके गए थे, अभी वो भी काफ़ी तेज़ हो गया है। तो ये एग्जाम्पल दो आपको बता दिए किस तरीके से भाई अच्छे स्टॉक को मैनुपुलेट किया जाता है ऑपरेटर को द्वारा, जिससे भाई रिटेल इन्वेस्टर से माल निकलवा लिया जाए। तो क्या हो गया, गिर गया तो अच्छी बात है, गिर गया, गिर गया तो और माल ऐड करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। और अभी के लिए ये बता दूं, अगर आपने भी खरीद लिया है यहाँ पर बत्तीस सौ या इकतीस सौ के आसपास, तो कोई डरने वाली बात नहीं है, होल्ड करके रखिए। हमेशा मैं कहता हूँ एक डिप लगाओ तो ऐसा मत लगाओ कि एक डिप पे पूरा पैसा लगा दिया, आ, फिर उसके बाद बोला एवरेजिंग के लिए पैसे नहीं, नीचे ऐड करने के लिए कोई क्वांटिटी के लिए पैसे नहीं है। तो वो एक बैक ऑफ द माइंड हमेशा रखना है। मैं कहता हूँ बस सिनेरियो हमेशा हम दिमाग में सोच के रखना है। किसी को नहीं पता कि कल क्या हो जाएगा, ना मुझे पता है ना किसी आ, कोई भी चैनल एनालिस्ट कोई भी नहीं बता सकता कल क्या हो सकता है, नहीं पता भाई, क्या पता कल क्या हो जाए। तो बैक ऑफ द माइंड ये सोच के रखना है कि अगर कल कुछ ऐसा होता है, कल ऐसी गिरावट आ गई या कल कुछ ऐसा हो गया तो मैं क्या करूँगा। वो जवाब आपके पास हमेशा से होना चाहिए अगर आप स्टॉक मार्केट में काम करते हैं तब।
और हमेशा मैं लर्निंग्स भी आपको बताता रहता हूँ। तो ये चीज़ें हैं। तो अगर आपने यहाँ पे बत्तीस सौ के आसपास खरीद लिया था तो बिल्कुल होल्ड करके रखें, कोई लॉस वॉस करने की ज़रूरत नहीं है। और अगर अभी नई एंट्री लेने की सोच रहे हैं तो तीन हज़ार के आसपास ले सकते हैं, जिनने बिल्कुल भी नहीं खरीदा है तो तीन हज़ार के आसपास खरीद सकते हैं। और जिन्होंने बत्तीस सौ पे ख़रीद लिया तो उन्हें अब एवरेजिंग करना है। यहाँ पर जो आएगा भाई इसका ये सपोर्ट लगभग आएगा twenty six, twenty seven hundred के बीच में आएगा, ट्वेंटी सिक्स फिफ्टी के आसपास में। तो वहाँ पर आप क्या एवरेजिंग कर सकते हैं। और जिन्होंने बत्तीस सौ के आसपास ख़रीदा उनके लिए है, और बाकी जिन्होंने नहीं खरीदा है वो तीन हज़ार पे भी एक एंट्री ली जा सकती है। नहीं खरीदा है तो कोई बात नहीं, तीन हज़ार पे आप खरीद सकते हो, कोई दिक्कत नहीं दिखती है अगर जाता है किसी भी सिनेरियो में तो। तो ये देखो दोनों चीज़ें डिस्कस कर ली हैं। अगर ऊपर के प्राइस में फंसे हो तब तब आप एवरेजिंग कहाँ पे कर सकते हो, नीचे कहाँ खरीदारी कर सकते हो, ऑल दो सी एम पी पे भी कर सकते हो। बस आपको ये डर नहीं लगना चाहिए कि मैंने सी एम पी पे ख़रीद लिया, ये तीन हज़ार चला गया, अब तो पाँच परसेंट लॉस हो रहा है, अब क्या करूँ मैं। आ, तो इस तरीके से अगर आप करोगे तो फिर तो भाई आप बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि फिर आप लॉस बुक कर लोगे। और इस तरीके से चलते रहते हैं, ये ऑपरेटर मूव आते रहते हैं। और काफ़ी मैंने देखो आपको एग्जाम्पल बता दिया एफ एल इंडिया का, उसके अलावा इंडिया मार्ट का, तो ऐसे एग्जाम्पल भी आपको बताते रहता हूँ मैं साथ में। वहाँ जाना है, वहाँ देखना है, उस चार्ट की एनालिसिस करनी है, आपको देखना है किस तरीके से वो गिरा था, किस तरीके से गिराया गया था उसको। तो ये चीज़ें हैं, अच्छे स्टॉक्स में ऐसे चलता रहता है। और बाकी आपकी मर्जी है, आपका पैसा है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से पूछ सकते हैं, अपना एक व्यू बना सकते हैं। सुननी सबकी है, करनी अपनी है। चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो दोस्तों के साथ शेयर कर देना। जय हिंद दोस्तों।